सभी किसान भाइयों का और डेयरी फार्मर्स का एक बार फिर स्वागत है हमारे YouTube channel MANN FARMS पे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि PDFA में नए बुल आ चुके हैं, काफ़ी टाइम हो गया है अब इनको आए हुए। लास्ट टाइम जो PDFA थी उसने CRI के बुल सेल किए थे, जो स्टोइक, यार्ड गेज ये वाले बुल थे। इस बार जो PDFA में बुल सेल हो रहे हैं वो SEMEX कंपनी के हैं और उसी के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। PDFA जैसा कि फ्रेंड्स आपको पता ही है कि progressive dairy farmers association Punjab की ये एक संस्था है जो डेयरी को प्रमोट करने के लिए और डेयरी को बढ़ावा देने के लिए काम करती है और ये काफ़ी और मेले भी ऑर्गेनाइज़ कराती है, सीमन भी सेल करती है, मंथली सेमिनार भी ऑर्गेनाइज़ कराती है, काफ़ी चीज़ें ऑर्गेनाइज़ करती है। जैसा कि जो हमारी एसोसिएशन है DFA dairy farmers association भी उसी तरीके से काम करती है, मेले ऑर्गेनाइज़ कराती है और सीमन वगैरह और फार्मर्स को बाकी चीज़ें भी कम रेट पे देने की कोशिश करती है जो जो भी एसोसिएशन के मेंबर्स हैं। तो फ्रेंड्स, इस बार जो उन्होंने बुल लाए हैं उसमें HF और जर्सी के बुल हैं और जो HF का बुल है केन, उसके बारे में आज हम डिस्कस कर रहे हैं। सबसे पहले ये आपको जूम करके केन की बिल्कुल क्लियर फ़ोटो दिखा देते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये बुल है केन, जो कि काफ़ी ज़्यादा वाइट कलर में है और इसके नीचे आप देख सकते हो फ्रेंड्स, ये भी इसकी डॉटर की फ़ोटो है। साथ में आप देखोगे SEMEX कंपनी का लोगो भी लगा हुआ है और ये भी इसकी डॉटर की ही फ़ोटो है। तो ये दोनों इसकी डॉटर्स हैं। काफ़ी अच्छा हाई कॉम्पैक्ट अडर है, ऊंचा अडर है, काफ़ी बैलेंस्ड है। और ये जो है इसकी ओमैन कूल आप देख सकते हो, ये इसकी ग्रैंड डैम है, मतलब कि ये इसकी नानी है। तो इसका जो डिटेल है आप देख सकते हो। सबसे पहले तो इसमें इन्होंने दो चीज़ें लिखी हैं, आप देखोगे कि एक तो इम्यूनिटी प्लस है और एक काल्विंग ईज़ है, मतलब कि बीमार भी कम होंगे इसके बच्चे, इम्यूनिटी अच्छी रहेगी। और काल्विंग ईज़ बुल है तो ज़्यादा इसके बच्चे फंसेंगे भी नहीं, बहुत आसानी से काल्विंग हो सकती है। उसके बाद फ्रेंड्स ये इसकी कंप्लीट पेडिग्री है। सायर आप देख सकते हो, उसके बाद MGS देख सकते हो और MGGS सायर भी है इसमें, नाना भी है, परनाना भी है, जो कि पेडिग्री बनती है बॉम्बेरो, मोगुल और ओमैन ओमैन। उसके नीचे इसकी <clears throat> आपकी नानी परनानी सबका रिकॉर्ड है। वेरी गुड 88 भी है इसके अंदर, एक्सीलेंट 90 भी है। तो बहुत ही अच्छी ब्लड लाइन है। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखना कि ये जो बुल है इसके अंदर, इसकी पेडिग्री में देखो बॉम्बेरो तो है, वो तो बिल्कुल कॉमन बुल नहीं है, वो तो आपको नहीं मिलेगा इंडियन ब्लड लाइंस में। लेकिन जो मोगुल है और ओमैन ओमैन है, ये जो बुल है ये आपको बहुत सारी ब्लड लाइन के अंदर मिल जाएगा। तो इसको लगाते हुए ध्यान रखना कहीं इन ब्रीडिंग ना हो जाए, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा डेनमार्क और यूएसए के जो इम्पोर्टेड बुल आए हैं इंडिया में, बल्कि मैं तो कहूँगा लगभग 50 परसेंट बुल ऐसे होंगे जिसमें आपको मोगुल की या ओमैन ओमैन की या सुपर सायर की इनकी जो ब्लड लाइन है वो मिल जाएगी। इसके बाद फ्रेंड्स आप देख सकते हो इसका आगे रजिस्ट्रेशन नंबर है, कनाडा की कंपनी है तो Holstein Canada H O C A N. उसके बाद इसका कंप्लीट नंबर दिया हुआ है। Beta casein A one A one है, तो जो friends A two A two लगाते हैं उनके लिए ये बुल नहीं है। बाकी ऊपर ये पेडिग्री मैंने पहले भी बताई थी, बोम्बेरू मोगुल ओमैन ओमैन मैन ओमैन। उसके बाद डॉटर प्रूवन बुल है, प्रोडक्शन डाटा देख लो आप, पाँच सौ बयासी हर्ड में एक हज़ार अड़तालीस डॉटर पे इसका प्रोडक्शन डाटा रिकॉर्ड हो चुका है, 99% रिलायबल है। तो हज़ार से ऊपर डॉटर है, मतलब काफ़ी ज़्यादा प्रूवन और रिलायबल बुल है। तो काफ़ी अच्छा प्रोडक्शन दिया है और इसकी डॉटर्स ने बारह हज़ार नौ सौ सड़सठ kilo, twelve thousand nine hundred sixty seven K G milk और जो टोटल फैट दिया है पूरे इलेक्ट्रिशियन में फोर नाइन्टी सिक्स के जी है। तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा प्रोडक्शन डाटा है, बहुत ही अच्छा डॉटर एवरेज है। बस इन ब्रीडिंग का ध्यान रखना, अगर आपकी ब्लड लाइन में ये ब्रीड या ये ब्लड लाइन नहीं है तो आप इसको बेहिचक यूज़ कीजिए, बहुत अच्छा मिल्क देगा, क्योंकि मिल्क में इम्प्रूवमेंट आप देख सकते हो plus two three five eight K G है, जो कि बहुत ही अच्छी है। अब इसके बाद इनका जो हेल्थ एंड प्रोडक्शन डाटा दिया गया है ये उसी तरह दिया गया है जैसे आपका सी आर वी वाले देते हैं। ये हंड्रेड को एवरेज मान के चलते हैं, जैसे सोमैटिक सेल स्कोर है वन ज़ीरो फाइव, फर्टिलिटी है one zero one, feed efficiency one zero five. तो ये यूएसए की तरह नहीं है जो डाटा अलग तरीके से देते हैं, इनका जो डाटा देने का तरीका है वो अलग है। तो इसका जो स्कोर हाई है जहाँ पर, जैसे हमने पहले भी बताया था कि काफ़ी काल्विंग ईज बुल है, तो जो इसकी डॉटर काल्विंग एबिलिटी का स्कोर काफ़ी हाई है 109 और ख़ुद काल्विंग एबिलिटी 105। तो काफ़ी अच्छा बुल है काल्विंग ईज में, जो कि इसकी मेन स्ट्रेंथ पॉइंट है कि आप हीफर को इसको लगा सकते हो, क्योंकि हीफर्स में ज़्यादातर चांस होते हैं बच्चा फंसने के, तो वहाँ पर इसका क्योंकि काल्विंग स्कोर जो है सायर काल्विंग ईज बहुत अच्छा है, तो आप इसको हीफर में ज़रूर लगा सकते हो।
आपको काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट इसका हिफर में मिलेगा। बाकी इसके अलावा आप देख ही सकते हो नीचे इसका सारा पूरा ग्राफ देके चार्ट बनाया गया है। पूरा आप देखोगे fore attachment, front udder, udder बहुत ऊंचा बनेगा, वाइड चौड़ा बनेगा, वाइड है, हाई है अडर, तो उस हिसाब से बनेगा। फ्रंट टीट प्लेसमेंट क्लोज है, आगे वाली जो थनों की पोजीशन है वो क्लोज आएगी, टीट लेंथ जो है वो थोड़ी लॉन्ग आएगी। तो इस हिसाब से इसके अंदर इसका सारा का सारा डाटा दिया हुआ है। इतना भी ऐसी कोई आपको डिटेल की ज़रूरत नहीं है। मेन चीज़ आपको ब्लड लाइन देखनी है और इसका डॉटर एवरेज बहुत अच्छा है, तो आप स्ट्रक्चर यहाँ से देख ही सकते हो कि किस टाइप के बच्चे आएंगे, क्योंकि इन्होंने बहुत अच्छी चीज़ की हुई है कि आपको साथ ही में इसकी बछड़ियाँ कैसी बन के तैयार हो रही हैं वो डायरेक्ट दिखा ही दिया है। तो आपको ज़्यादा पता ही लग जाएगा कि कैसा अडर आ रहा है, कैसा स्ट्रक्चर आएगा, कैसा कलर आएगा, तो आपको लगभग यहीं से पता लग जाएगा। मेन चीज़ आपको ब्लड लाइन देखनी है और पेडिग्री देखनी है। और ये सीमन जो है इसकी जो स्ट्रॉ प्राइस है वो छः सौ रुपये है स्ट्रॉ की प्राइस। और आपको ये PDFA association जिनका हेड ऑफिस लुधियाना में है, आपको पहले वहाँ का मेंबर बनना पड़ेगा, उसके बाद ही आपको ये जो सीमन है वो अवेलेबल हो पाएगा। तो आप वहाँ से पंजाब लुधियाना से ये सीमन ले सकते हो, या आपके आसपास किसी फार्मर ने अगर ये सीमन परचेज़ किया है एसोसिएशन से तो आप उनसे भी रिक्वेस्ट करके एक दो स्ट्रॉ ले सकते हो अगर आपके पास कम पशु हैं तो। तो ये आपको हमने कंप्लीट डिटेल दे दी है, स्ट्रॉ प्राइस भी बता दिया है। तो काफ़ी अच्छा बुल है आपको अपने फार्म पे यूज़ करने के लिए। डॉटर प्रूवन बुल है, रिज़ल्ट अच्छे देगा ही देगा। तो सभी फ्रेंड्स का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।